फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि सर्दियां चली रही हैं तो इन सर्दियों में मोस्टली हर घर में Bajre ki tikki मोस्टली बनाई जाती हैं। लेकिन आज मैं कुछ खास सीक्रेट ट्रिक्स से बताने वाली हूँ कि Bajre ki tikki परफेक्ट कैसे बनाएं। अगर आप इस तरीके से बनाओगे तो एकदम परफेक्ट और एकदम खस्ता बनेगी। मैं अभी आपको दिखाती हूँ। ये देखो, ये कैसी आवाज़ आ रही है, एकदम खस्ता Bajre ki tikki बनने वाली है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स आप सभी से रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कर देना, फ्रेंड्स में शेयर कर देना और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। यहाँ मैंने इस टाइप का एक किलो गुड़ लिया था और इसको मैंने गर्म पानी में डिज़ोल्व कर लिया है। यहाँ पानी की क्वांटिटी एक लीटर थी, एक किलो गुड़ एक लीटर पानी में डिज़ोल्व कर लिया था मैंने। यहाँ पानी को मैंने हल्का गुनगुना कर लिया था, उसमें डिज़ोल्व किया था। अब एक छलनी लेनी है और इसको छान लेना है। जो गुड़ का पानी हमने रेडी किया है उसको छान लेना है फ्रेंड्स। और इसमें नीचे थोड़ा बहुत गुड़ रह जाता है तो इसको वापस हम इसको डिज़ोल्व करेंगे। मैंने वापस डिज़ोल्व कर लिया है गुड़ को और इसको भी छान लिया है। यहाँ हमने लिया है दो किलो बाजरे का आटा। अगर आप बाजरे की क्वांटिटी कम करते तो उसी के अकॉर्डिंग आप गुड़ और पानी की क्वांटिटी भी उसी मेज़र के अकॉर्डिंग कर लेना। यहाँ मैंने दो सौ ग्राम लिए हैं तिल। यहाँ हमने टोटल दो किलो बाजरे का आटा, दो सौ ग्राम तिल, एक किलो गुड़ और एक लीटर पानी की क्वांटिटी ली है। अब आप कम बनाना चाहते हो तो आप कम क्वांटिटी कर दो, इसकी हाफ कर दो। अगर एक किलो बाजरे का आटा है तो इसको हाफ कर दो। अब फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, इसका एक डो रेडी करेंगे। डो एकदम से सॉफ्ट नहीं होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा टाइट होना चाहिए। फ्रेंड्स हमने जो गुड़ का पानी रेडी किया था वो पूरा ही इसमें लग चुका है, यानी कि हमारी क्वांटिटी बिल्कुल परफेक्ट है। तो आप इस तरीके से बना सकते हो। इसका हमने एक डो रेडी कर लिया है। अब हम इसमें से कुछ पार्ट लेंगे और आधे से ज़्यादा पार्ट हम साइड में रख देंगे, क्योंकि हम इसको बार-बार गूंथ के तब बनाएंगे। हम इसको अलग रख देंगे आधे से ज़्यादा आटे को। थोड़ा सा आटा हमने लिया है और इसको गूंथेंगे अच्छी तरह से। इस तरीके से इसको गूंथना है फ्रेंड्स। जब हम बनाएंगे इतना थोड़ा-थोड़ा आटा लेंगे और बार-बार गूंथेंगे और उसके बाद हम टिक्की बनाएंगे। अगर आप इस तरीके से बनाओगे तो परफेक्ट टिक्की बनेगी, ना तो टूटेंगी बिल्कुल, ना ही फटेंगी। साइडों से फट जाती है ना कई बार, तो वह बिल्कुल नहीं फटेंगी। ये देखो डो हमारा इस तरीके से परफेक्ट होना चाहिए, ये इसका सीक्रेट है, नहीं तो आपकी टिक्की टूट जाएंगी। यहाँ हमने एक चम्मच लिया है तेल और इसको हम हाथों पर करेंगे ग्रीस, थोड़ा सा तेल, और हम थोड़ी सी आटे की लोई तोड़ेंगे और इस तरीके से हम बनाएंगे।
जैसे हम गेहूँ की लोई तोड़ते हैं ना, उस तरीके से तोड़ के इसको बनाना है और ऐसे उंगलियों की हेल्प से इसको ऐसे स्प्रेड करना है हथेली पर। जब ये पूरी तरह से स्प्रेड हो जाए तो हम दोनों हथेलियों से इस तरीके से कर लेंगे, एकदम चिकनी हो जाएँगी। और ये देखो फ्रेंड्स, हमारी टिक्की बनकर हो गई है रेडी। यहाँ हम इसी तरीके से और भी टिक्की बना लेंगे। ऐसे हम लोई तोड़ेंगे और इसको फिंगर्स की हेल्प से इसको स्प्रेड करेंगे हथेली पर और फिर दोनों हथेलियों की हेल्प से हम इसको चिकना कर देंगे। और ये देखो फ्रेंड्स, बिल्कुल भी साइड में नहीं फट रही है, एकदम परफेक्ट टिक्की बन रही है। इस तरीके से बनाओगे तो बहुत ही परफेक्ट बनेंगी। और ये हमने सारी टिक्की बना करके कर ली है रेडी। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर मैंने कढ़ाई में यहाँ पर मैंने सरसों का तेल यूज़ किया है। अगर आप फ्रेंड्स रिफाइंड यूज़ करो तो आपकी चॉइस से वो भी कर सकते हो। यहाँ तेल हो गया है गरम और इसमें हम डाल देंगे टिक्की जो हमने रेडी की है बाजरे की। सारी टिक्कियों को हम कढ़ाई में डाल देंगे। एक बैच में जितनी भी आती हैं उतनी डाल देंगे हम। और फ्रेंड्स, इस स्टेज पर आपको गैस का फ्लेम मीडियम रखना है, गैस का फ्लेम हाई नहीं रखना है, नहीं तो नीचे से ये जल जाएँगी और एकदम ये खस्ता नहीं बनेगी। इसलिए गैस का फ्लेम मीडियम ही रखना है और इसको अलटते पलटते रहना है। ये नहीं है कि एक साइड से सिक जाए हम तभी पलटें, इसको बीच बीच में पलटते रहना है, तो हमारी जो टिक्की है एकदम खस्ता बनेंगी। ये देखो फ्रेंड्स, इसका ये सीक्रेट है, आप अलट पलट के बार बार अलट पलट के सेकोगे तो एकदम खस्ता कुरकुरी बनेंगी। और फ्रेंड्स, एक बार ट्राई करके ज़रूर देखना, बहुत ही टेस्टी लगती हैं। इनको महीनों स्टोर करके खा सकते हैं। जैसे हम कई बार बिस्किट खाते हैं तो बिस्किट की जगह आप इन बाजरे की टिक्कियों को खाया करो। पूरी सर्दी आपको सर्दी नहीं लगेगी, क्योंकि इसमें जो बाजरा होता है, गुड़ होता है और तिल होता है, ये सारे ही गर्म आइटम होते हैं। तो हमें सर्दियों में Bajre ki tikki पक्का खानी चाहिए। आप बिस्किट खाना भूल जाओगे अगर इस तरीके से Bajare ki tikki बनाओगे तो एकदम खस्ता कुरकुरी बहुत ही टेस्टी बनती हैं। एक बार ट्राई ज़रूर करना फ्रेंड्स। और ये महीनों तक ख़राब नहीं होती फ्रेंड्स। इस टाइप से हमें ब्राउन होने तक इनको सेक लेना है। हमने एक बैच के यहाँ सेक लिए हैं और ये देखो एकदम परफेक्ट सिके हैं। हम दूसरे बैच के भी डाल देते हैं। यहाँ दूसरे बैच के हम सेक लेंगे इसी तरीके से जैसे हमने पहले बैच के सेके हैं। और ये देखो फ्रेंड्स, परफेक्ट एकदम कितनी टेस्टी लग रही है देखने में, मेरे मुंह में तो पानी आ रहा है फ्रेंड्स। बहुत ही टेस्टी लगती है, एक बार ट्राई ज़रूर करना। और ये देखो बिल्कुल खस्ता बनी है। और अब मैं इनकी आपको आवाज़ सुना देती हूँ कैसी खस्ता बनी है फ्रेंड्स। ये देखो आ रही है ना आवाज़, एकदम खस्ता परफेक्ट। एक बार ट्राई ज़रूर करना और मैं आपको तोड़ के भी दिखा देती हूँ। बाहर से खस्ता और अंदर से सॉफ्ट, कितनी टेस्टी हमारी Bajre ki tikki बनी है। एक बार ट्राई करके ज़रूर देखना और कमेंट बॉक्स में बताना कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। मैं इसी तरीके से इजी वे में आपके लिए नई नई रेसिपी लाती रहूँगी। अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। अभी के लिए इतने, फिर मिलते हैं।